Hello learners, welcome back to my channel. आज मैं आपको DAV Class 7 Mathematics के चैप्टर 9 कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल के वर्कशीट 3 का सॉल्यूशन देने वाला हूँ। स्टूडेंट्स, इससे प्रीवियस दोनों वर्कशीट्स के वीडियोस मेरे चैनल पे अपलोड है। यदि आपने वीडियोस को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, वीडियो को जरूर जरूर देखिएगा, क्योंकि मैंने हर एक क्वेश्चन को अच्छे से एक्सप्लेन करके उसका सॉल्यूशन दिया है। ओके, तो आज हम लोग वर्कशीट 3 का सॉल्यूशन देखने वाले हैं। वर्कशीट 3 के सॉल्यूशन से पहले हम लोग कुछ इंट्रोडक्शन पार्ट देखेंगे। ओके, बेसिकली आप लोग इस वर्कशीट में angle side angle congruence condition use करेंगे। ठीक है, हम लोगों ने अभी तक क्या क्या पढ़ा, साइड साइड पढ़ा, साइड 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 पढ़ा, ठीक है, उसके बाद side angle side congruence condition पढ़ा। अब हम लोग एंगल साइड एंगल पढ़ेंगे। साइड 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 में हम लोग तीन साइड्स देखते थे, साइड एंगल साइड में हम लोग दो साइड्स देखते थे और दोनों साइड्स के बीच का एक एंगल देखते थे। अब थर्ड जो कॉन्ग्रुएंस कंडीशन है वो है एंगल साइड एंगल, मतलब कि हम लोग अब दो साइड, दो एंगल्स के बीच में एक साइड देखेंगे। इससे पहले हम लोगों ने दो साइड्स के बीच में एक एंगल देखा था। ठीक है, देखिए कैसे क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करेंगे। सबसे पहले एक्टिविटी 5 में आपको समझा दे रहा हूँ। Draw triangle A B C with B C 5 centimetre. देखिए एक ट्रायंगल ए बी सी आपको ड्रॉ करना है जिसका बी सी 5 सेंटीमीटर हो, angle B, okay, angle B 40 degree का हो और एंगल सी 30 डिग्री का हो, जैसा कि आप फिगर में देख पा रहे हैं। Angle B 40 degree, angle C 30 degree. इसके साथ साथ एक और ट्रायंगल आपको बनाना है, जिस ट्रायंगल डी है जिसका नाम रहेगा, उसमें क्या है कि ई एफ, ये जो साइड ई एफ ये 5 सेंटीमीटर का रहेगा, एंगल ई 40 डिग्री और एंगल एफ 30 डिग्री। आप देखिएगा कि जो बी है, एंगल बी, ये ई पे, सी एफ पे, ठीक है, और एंगल ए एंगल डी पे ये ऊपर हो जाएगा। मतलब कि इसका मतलब क्या हुआ वो समझा रहा हूँ। इसका मतलब हुआ कि triangle A B C triangle D F को एग्जैक्टली कवर कर पाएगा। ठीक है, तो हम लोग इससे क्या कंक्लूड कर सकते हैं, जब सुपर पोज होता है तो हम लोग क्या आप जानते हैं कि जब सुपर पोज होता है तो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स होते हैं। तो यहाँ पर सुपर पोज हो रहा है तो हम लोग बोल सकते हैं कि triangle A B C congruent to triangle D E F. अब एक्टिविटी 6, एक ट्रायंगल आपको ड्रॉ करना है ए बी जिसका 4 सेंटीमीटर हो, एंगल ए 60 डिग्री हो, एंगल बी 40 डिग्री हो। इसके साथ साथ एक और ट्रायंगल ड्रॉ करना है जिसका, जिसका नाम रहेगा पी क्यू आर, जिसमें पी क्यू 4 सेंटीमीटर का होगा, एंगल पी 60 डिग्री होगा और angle B, angle sorry angle Q 40 degree का होगा। तो हमारे पास क्या है कि ए, ए बी साइड जो ये पी क्यू के इक्वल हो जाएगा, एंगल ए एंगल पी के इक्वल हो जाएगा और एंगल बी एंगल क्यू के इक्वल हो जाएगा। ओके, अब आपको क्या करना है कि दोनों ट्रायंगल्स के रिमेनिंग पार्ट्स को आप लोगों को मेजर करना है और एक टेबल के फॉर्म में, नीचे एक टेबल दिया गया है, इसके फॉर्म में आप लोगों को अपने रिजल्ट को ऑब्जर्व करना है, मतलब लिखना है, यहाँ पे रिकॉर्ड करना है। ठीक है, तो आप लोग इसे जरूर से जरूर कीजिएगा।
आप लोग देखिएगा तो उनकी जो डिफरेंस है हर एक केस में या, या तो जीरो है या तो बहुत छोटा है, जिसे इग्नोर भी किया जा सकता है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि बी सी क्यू आर के इक्वल हो जाएगा, ठीक है, ए सी पी आर के इक्वल हो जाएगा, एंगल सी एंगल आर के इक्वल हो जाएगा। तो इससे हम लोग क्या बोल सकते हैं कि triangle A B C triangle P Q R के कॉन्ग्रुएंट होगा। अब इसका आप लोग डेफिनेशन समझ लीजिए। Two triangles are congruent if two angles and the included side of one triangle are respectively equal to the angles and the included side of other triangle. This is the ASA congruence condition. दो triangles congruent होंगे यदि उनके दो एंगल्स और इंक्लूडेड साइड, एक ट्रायंगल के दो एंगल्स और इंक्लूडेड साइड ये इक्वल होगा दूसरे ट्रायंगल के दो एंगल्स और इंक्लूडेड साइड के, ठीक है, दूसरे ट्रायंगल के। तो इसे हम लोग बोलेंगे S sorry A S A congruence condition, angle side angle congruence condition. Students अब हम लोग सीधा वर्कशीट 3 के क्वेश्चन नंबर 1 को देखते हैं। इन फिगर 9.28 angle P is equal to angle Y is equal to 40 degree. बोला जा रहा है कि फिगर 9.28 में एंगल P जो है ये एंगल Y के इक्वल है, जिसका मेजर है 40 डिग्री। उसी प्रकार से एंगल Q एंगल Z के इक्वल है 60 डिग्री, जिसका मेजर है। तो हम लोगों को थर्ड पेयर निकालना है कोरस्पॉन्डिंग पार्ट्स का, जो ट्रायंगल पी क्यू आर को ट्रायंगल वाई जेड एक्स के कॉन्ग्रुएंट बना देगा A S A congruence condition से। तो चलिए हम लोग इस क्वेश्चन को कॉपी में सॉल्व करते हैं। स्टूडेंट्स देखिए क्वेश्चन नंबर 1 हम लोग यहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं। ओके, सबसे पहले इस फिगर में आप लोग देखिए, मैं आपको फिर से आपको समझा रहा हूँ कि एंगल पी एंगल वाई के इक्वल है, एंगल क्यू एंगल जेड के इक्वल है, और हम लोगों को एक एडिशनल पेयर हम लोगों को फाइंड करना है, थर्ड पेयर हम लोगों को फाइंड करना है जो कि P Q R congruent Y Z X के बना देगा, ठीक है, ए ऐसे कॉन्ग्रुएंस कंडीशन। तो चलिए हम लोग पहले जो जो गिवन है उसे कॉपी में लिखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर लिखेंगे इन ट्रायंगल, ट्रायंगल किस ट्रायंगल में हम लोग देख रहे थे, in triangle P Q R and triangle Y Z X, in triangle P Q R and triangle Y Z X. क्या क्या हमारे पास गिवन है, angle P is equal to angle, angle P is equal to angle Y, ठीक है, एंगल पी एंगल वाई के इक्वल है, ये चीज़ हमारे पास गिवन है। तो ये हो गया स्टूडेंट्स एक एंगल। ओके, एक और एंगल जो हमारे पास गिवन है उसे हम लोग एक लाइन छोड़ करके लिखते हैं, पहले समझिएगा इस चीज़ को, उसके बाद मैं आपको समझाऊंगा भी। एक और एंगल कौन सा है, एंगल क्यू, ठीक है, तो angle Q is equal to ओहो, angle Q is equal to angle R, sorry angle Q is equal to angle Z. Okay, angle Q angle Z के इक्वल है, ये भी हमारे पास क्वेश्चन में गिवन है। तो दो एंगल मिल गया, इसके बीच में हम लोग एक साइड को रखेंगे, क्या रखेंगे, एक साइड रखेंगे। या फिर से एक बार बुक के फिगर को देखिए, यहाँ पर एक एंगल मिला, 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 तो दोनों एंगल्स के बीच में एक साइड दिख रहा है पी क्यू, जिसका मेजर है 4.6 सेंटीमीटर और इसमें दिख रहा है वाई जेड, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर लिख देंगे P Q is equal to Y Z, ठीक है। इन फिगर, ये हम लोग फिगर में देख पा रहे हैं। तो अब हम लोग इसे स्टूडेंट्स यहाँ पर लिख देंगे the third pair is P Q is equal to Y Z. Third pair P Q is equal to Y Z होगा। सो देयरफॉर हम बोल सकते हैं triangle P Q R congruent to triangle Y Z X. चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 2। Okay, question number 2 में है which pairs of triangles are congruent by A S A congruence condition in figure 9.29। If congruent write the congruence condition of the two triangles in symbolic form. बोला जा रहा है क्वेश्चन में कि फिगर 9.29 में कौन कौन से triangles congruent condition A S A से कॉन्ग्रुएंट है, ठीक है। यदि कॉन्ग्रुएंट है तो हम लोगों को उनके कॉन्ग्रुएंस को, उन दो ट्रायंगल के कॉन्ग्रुएंस को सिंबॉलिक फॉर्म में लिखना है। सबसे पहला देखिए ये फिगर है। ओके, चलिए हम लोग इस क्वेश्चन को अब कॉपी में देखते हैं। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 1 का फिगर हमारे पास ये रहा। ओके, इसमें दो ट्रायंगल्स आप लोग देख पा रहे हैं, एक है ए बी सी और एक है एक्स वाई जेड। तो हम लोग सबसे पहले लिखेंगे in triangle A B C and triangle X Y Z. Triangle A B C में और ट्रायंगल एक्स वाई जेड में। ट्रायंगल ए बी सी में आप लोग ध्यान से देखिए तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि एंगल ए, ये जो एंगल ए है ये एंगल जेड के इक्वल है। Angle A is equal to angle Z, sorry angle Z, ठीक है। उसके बाद सेकंड हम लोग क्या देख रहे हैं कि ये 3.5 सेंटीमीटर ए सी, ये 3.5 सेंटीमीटर वाई जेड के इक्वल है। तो A C is equal to Y Z, A C is equal to Y Z जो कि है 3.5 सेंटीमीटर। और थर्ड देखिए यहाँ पे है सी, ठीक है, तो सी एंगल वाई के इक्वल, तो angle C is equal to angle Y. तो हम लोग बोल सकते हैं therefore triangle A B C, triangle A B C congruent है ट्रायंगल एक्स वाई जेड के, ठीक है। Triangle A B C congruent है ट्रायंगल एक्स वाई जेड के। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2। स्टूडेंट्स देखिए सेकंड फिगर हमारे पास ये है, ठीक है। अब इसमें हम लोग कैसे लिखेंगे, हम लोग यहाँ लिखेंगे in triangle A O B, triangle A O B में और ट्रायंगल डी ओ सी में, ये दो ट्रायंगल्स हमारे पास है। अब देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर जब आप देख रहे हैं तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एंगल बी एंगल डी के इक्वल है, जैसे लिख देंगे angle B is equal to angle D, ठीक है। एंगल बी एंगल डी के इक्वल है, ये क्वेश्चन में गिवन है। उसके बाद ये रीजन को आप लोग लिख दीजिएगा। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे कि ओ बी ओ डी के इक्वल है, तो ये हमारे पास एक एंगल मिला। अब O B is equal to O D, side O B जो है ये ओ डी के इक्वल है, ये भी क्वेश्चन में गिवन है। ओके, अब एक साइड एक एंगल, मतलब एंगल साइड मिल गया, एक एंगल और ढूंढना होगा। अब देखिए क्वेश्चन में तो वैसा कोई भी एंगल गिवन तो नहीं है स्टूडेंट, देखिए क्वेश्चन में कोई भी एंगल गिवन है कि ये इसके इक्वल है या फिर, आ, ये एंगल इसके इक्वल है, नहीं ना गिवन है, लेकिन हाँ हम लोग निकाल लेंगे कि एक एंगल इक्वल है। कौन सा एंगल इक्वल होगा? एंगल ये, ठीक है, ये एंगल ओ एंगल ओ के इक्वल होगा। अब हम लोग angle O is equal to angle O direct नहीं लिख सकते हैं, ठीक है, हम लोग इसे डायरेक्ट नहीं लिख सकते क्योंकि यदि हम लोग ऐसा लिख देंगे तो एंगल ओ एंगल ओ एक तरह से कॉमन हो जाएगा फिर ये, है ना, ऐसा नहीं लिख सकते। हम लोग लिखेंगे angle A O B is is equal to angle D O C. क्यों होगा सभी को पता है, यदि आपने ट्रायंगल एंड इट्स प्रॉपर्टीज के मेरे वीडियो को देखा था, ठीक है, यदि आपने देखा है तो आप बता सकते हैं कि वर्टिकली अपोजिट एंगल से इक्वल होगा, ठीक है। मैंने इस सब चीज़ों को बताया था ट्रायंगल एंड इट्स प्रॉपर्टीज़ के वीडियो में। तो यदि आप लोग इन सभी चीज़ों को नहीं जानते हैं linear pair alternate interior angle, तो आप लोग ट्रायंगल इन इट्स प्रॉपर्टीज़ के वीडियो को देखिएगा, ठीक है, क्योंकि देखिए यहाँ पर angle A O B angle D O C equal है। तो हम लोग यहाँ लिखेंगे therefore triangle A O B congruent to triangle D O C. Okay, triangle A O B triangle D O C के इक्वल है। अब हम लोग नेक्स्ट स्टूडेंट्स देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। स्टूडेंट्स इस फिगर को आप लोगों को ध्यान से देखना है क्योंकि इस फिगर में लगभग बच्चों को कंफ्यूजन होती है। देखिए यहाँ पर एक चीज़ ध्यान में रखना है कि जो बीसी बेस दिख रहा है ये दोनों ट्रायंगल्स के लिए है, ठीक है। एक तरह से जब मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, देखिएगा इस चीज़ को समझिएगा, एक ट्रायंगल देखिए इस प्रकार का है, ठीक है, एक ट्रायंगल कैसा है इस प्रकार का है और दूसरा ट्रायंगल कैसा है इस प्रकार का है। बस अंतर क्या है कि ये जो बेस है वो सेम है दोनों, मतलब ये बेस इसके ऊपर चढ़ा हुआ, ऊपर लैपिंग हुई है यहाँ पे, ठीक है। अब समझना होगा इस चीज़ को। देखिए हम लोग क्या लिखेंगे दो ट्रायंगल से, ठीक है, पहला का नाम क्या है ए बी सी है और दूसरा का नाम है डी सी बी, ठीक है। तो हम लोग यहाँ लिखते हैं in triangle A B C, triangle A B C में और एक ट्रायंगल है डी सी बी। इन दोनों ट्रायंगल्स में आप लोगों को एक और चीज़ ध्यान देना है कि मैंने क्या बोला कि यहाँ पर दो ट्रायंगल्स है, दिख भी रहा है आपको दो ट्रायंगल्स, मैंने ड्रॉ करके भी बताया यहाँ पे कि देखिए यहाँ पे दो ट्रायंगल्स है। अब दो ट्रायंगल्स का एक का ये एंगल, इस फिगर में देखिए एक का ये एंगल जो है ये 40 डिग्री है, उसी के प्रकार से देखिए यहाँ पर भी एक एंगल क्या है 40 डिग्री का है। ओके, अब देखिए हम लोग यहाँ पर क्या लिखेंगे, angle A C B is equal to angle D C B. Angle A, angle A C B, हम लोग बीच वाला देखते थे एंगल ए सी, तो सी यहाँ पे 40 है एक ट्रायंगल का, सी 40 यहाँ पे, इस ट्रायंगल को देखिए एक ये ट्रायंगल है और एक ये ट्रायंगल है, ठीक है। तो इसका यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, देखिए इसका ये एंगल कितना है 40 है और इसका भी ये एंगल 40 है, जिस प्रकार से आपको दिख रहा है इस फिगर में देखिए, है ना। तो यहाँ पर इस एंगल का नाम क्या देंगे हम लोग, इस एंगल का नाम देंगे D C B. Okay, D C B. अब आगे देखते हैं, अब नेक्स्ट हम लोग क्या यहाँ पर देख पाएंगे, एक साइड हम लोग को देखना है ना, हम लोग एक साइड देखेंगे। ये तो हमें एक एंगल मिला, यहाँ पर लिख दीजिए 40 डिग्री, ठीक है, ये तो हमें एक एंगल मिला। अब हम लोगों को एक साइड ढूंढना होगा। तो देखिए एक ही बेस पे दोनों साइड है, मतलब दोनों ट्रायंगल है, सॉरी एक ही बेस पे। बेस क्या है B C, B C is equal to B C, reason सभी को पता है, गिवन है, ठीक है। अब उसके बाद हम लोगों को एक और एंगल ढूंढना है। एक एंगल एक साइड मिल गया, एक एंगल हम लोग यहाँ पर और ढूंढेंगे। तो एंगल क्या होगा, देखिए अब एक एंगल क्या होगा, ये ट्वेंटी और ये फोर्टी आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर भी ये ट्वेंटी ये फोर्टी। अब देखिए हम लोग यहाँ पर लिखेंगे angle A B C, A B C is equal to angle D C B, ये पूरा सी। अब देखिए मैं यहाँ पे पूरा कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आए। देखिए ये पूरा हम लोग ले रहे हैं, ये पूरा, और इसमें भी हम लोग ये पूरा ले रहे हैं, ठीक है। तो angle A C, A B C, A B C ये पूरा बी हम लोग ले रहे हैं और इसमें भी पूरा सी ले रहे हैं, ठीक है। तो angle A B C is equal to angle D B C is equal to sixty degree, forty plus twenty sixty, ठीक है। अब हमारे पास यहाँ पे एंगल छूट गया। अब देखिए हमारे पास क्या हो गया, एक साइड मिला, फिर सॉरी एक एंगल मिला, फिर एक साइड मिल गया, फिर एक एंगल मिल गया। तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं triangle A B C congruent to triangle D C B. क्यों होगा, तो एंगल साइड एंगल से ये प्रूफ हो गया, ये ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट है आपस में। स्टूडेंट्स देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, यहाँ पर गिवन की जगह आप लोग कॉमन कर लीजिएगा, ओके। ये कॉमन साइड है ना कि गिवन साइड है, ओके। अब हम लोग अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ। देखिए यहाँ पर इस फिगर को आप लोग ध्यान से देखिए, यहाँ पर एंगल 40 डिग्री, यहाँ पर एंगल 60 डिग्री, यहाँ पर एंगल 60 डिग्री, ठीक है। ये साइड 4 सेंटीमीटर का है, ये साइड 4 सेंटीमीटर का है। चलिए पहले हम लोग इसको फिगर में देख, कॉपी में देखते हैं। स्टूडेंट्स देखिए ये हमारे पास फिगर है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर क्या देख रहे हैं, दो ट्रायंगल्स है, इन ट्रायंगल ए बी सी, पहला एक ट्रायंगल है ए बी सी और एक ट्रायंगल है ट्रायंगल ए डी सी। अब समझिएगा इस चीज़ को। देखिए हम लोग सबसे पहले कि यहाँ पर क्या देख पा रहे हैं, सबसे पहले हम लोग देख रहे हैं कि angle B A C A equal है, किसके इक्वल है, एंगल सी ए डी के, ये हम लोग डी ए सी लिख देते हैं, एंगल डी ए सी के इक्वल है, ठीक है। क्या मेजर है इसका, 40 डिग्री है। उसके बाद अगला देखिए, अगला हम लोग क्या देख रहे हैं, अगला हम लोगों को देखना है एक साइड। तो एक एंगल मिल गया, एक हम लोग यहाँ पे साइड देखेंगे और एक हम लोग देखेंगे एंगल। लेकिन मैं आपको शुरुआत में बता दे रहा हूँ, यहाँ पर ना एक ये एंगल है और ये ये एंगल है, ठीक है। साइड कहाँ है, यहाँ है। यदि ये साइड दिया होता तो ये ए ऐसे ऐसे हो जाता, लेकिन साइड कौन सा दिया है, ये साइड दिया गया है। इससे क्या होगा कि ये, ये ऐसे कॉन्ग्रुएंस कंडीशन से प्रूफ नहीं हो पाएगा। ऐसा नहीं है कि दो ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट नहीं है, ये कॉन्ग्रुएंट है। किससे कॉन्ग्रुएंट है, तो A A S angle angle side से कॉन्ग्रुएंट है। हम लोगों को क्वेश्चन में क्या दिया गया है, हम लोगों को क्वेश्चन में दिया गया है कि हम लोगों को एंगल साइड एंगल से करना, ना कि एंगल एंगल साइड से करना है, ठीक है। तो देखिए मैंने तो ये आपको बता दिया कि हम लोगों को यहाँ पर, यहाँ पर एक साइड नहीं मिलेगा, हम लोगों को यहाँ पर मिल जाएगा एक एंगल और यहाँ पर हम लोगों को एक साइड मिल जाएगा, ठीक है। तो दूसरा एंगल देखते हैं, दूसरा एंगल क्या है, A C B, angle A C B ये है, ठीक है। ये भी इक्वल है एंगल किस, ये किसके इक्वल है, ये इक्वल है एंगल ए डी सी के, ठीक है, इसका मीजर कितना है, 60 डिग्री मीजर है। अब अगला, मैंने आपको बता दिया कि ए एस ए से नहीं होगा, ये होगा ए ए एस से, ठीक है, ए ए एस से होगा। तो हम लोग यहाँ पर ए मिला, ए मिला, एक एस देख लेते हैं, तो B C, B C side is equal to कितने, किसके साइड के इक्वल है, तो बी सी 4 सेंटीमीटर, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर क्या लिखेंगे, देयर फोर, अब देखिए therefore triangle A B C congruent to A D C, यहाँ पर एक चीज़ और आप लिख सकते हैं, नॉट इंक्लूडेड साइड, ये एक इंक्लूडेड साइड नहीं है, बीच में होना चाहिए था इसे, ठीक है, ये बीच में नहीं है, तो ये एक इंक्लूडेड साइड हम लोग बोल सकते हैं कि ये एक इंक्लूडेड साइड नहीं है, ठीक है। अब देखिए हम लोग यहाँ पर क्या लिखेंगे, triangle A B C congruent to triangle A C D C by A A S not A S A, congruence condition, ठीक है। ये हम लोग यहाँ पर लिखना जरूरी है, इसे हम लोग यहाँ पर जरूर लिखें, ठीक है, आप लोग जरूर जरूर लिखें। अब हम लोग अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5। स्टूडेंट्स आप लोग इस फिगर को ध्यान से देखिए, हमारे पास कौन कौन से ट्रायंगल उसे पर लिखेंगे, in triangle A B C, triangle A B C में और एक ट्रायंगल है एक्स वाई जेड, इस दोनों ट्रायंगल में एंगल बी, जो जो पहले हम लोग इक्वल कर सकते हैं उसे इक्वल कर देते हैं। Angle B is equal to angle Z, ये हम लोग को साफ दिख रहा है जो कि 90 डिग्री का। तो ये क्या हो गया स्टूडेंट्स, ये हो गया हमारे पास एक एंगल, ठीक है, एक हम लोगों को मिला सबसे पहले एंगल। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग क्या देख रहे हैं, अब बोलिएगा कि सर यहाँ पर तो हम लोग इसे 30 हम लोग नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ 30 कोई नहीं दिख रहा है, दिख रहा है स्टूडेंट्स 30 दिख नहीं रहा, निकालना पड़ेगा। ये कितना है 90, ये कितना है 90, ठीक है। अब इस ट्रायंगल में एबीसी में देखिए हम लोग ट्रायंगल में जब ट्रायंगल एंड इस प्रॉपर्टीज में क्या पढ़े थे, एंगल सम प्रॉपर्टी, तो 90 प्लस 60 कितना हुआ 150, 180 में माइनस करेंगे तो ये एंगल नहीं आ जाएगा 30, तो ये एंगल भी आ गया 30। तो हम लोग बोल सकते हैं angle A is equal to angle Y 30 degree, ठीक है। उसी प्रकार से इस ट्रायंगल में देखिए, आप बोलिएगा कि यहाँ पर तो एंगल 60 है, लेकिन, अ, मतलब 60 डिग्री है एंगल सी, लेकिन यहाँ पर तो कोई 60 डिग्री नहीं, यहाँ पर भी है 60, निकालना पड़ेगा। 90 प्लस 30 120, 120 में 180 में 120 कितना आएगा 60 आएगा, 60 आ गया, ठीक है। तो 60 is equal to 60 मतलब angle C is equal to angle X is equal to 60 degree. अब एक एंगल ये हुआ, एक एंगल फिर मिला, एक एंगल फिर मिला, तीनों एंगल ही मिल गया स्टूडेंट्स। साइड तो यहाँ पर कोई भी गिवन नहीं है, ऐसा नहीं कि ये साइड इसके इक्वल है, सॉरी ये साइड इसके इक्वल है, ये साइड, ऐसा कुछ भी क्वेश्चन में नहीं गिवन है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं its congruency is not possible, इसका कॉन्ग्रुएंसी पॉसिबल नहीं है क्योंकि ए ए ए कोई भी कॉन्ग्रुएंस कंडीशन हमारे पास नहीं दिया गया है। ओके, हम हम लोगों को क्या कह दिया जाता है, S S S, side angle side, ठीक है, एंगल साइड एंगल, यही सब दिया जाता है, फिर एक एंगल एंगल साइड। तो प्रीवियस क्वेश्चन भी ए एस एस नहीं है और ये भी क्वेश्चन ए एस एस नहीं है, यहाँ पर तीनों एंगल्स ही मिल गया। अब हम लोग नेक्स्ट स्टूडेंट्स ये देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारे पास ये है। In figure 9.30 Q X bisect angle P Q R as well as angle P S R. State the three facts that needed to ensure that angle Q R sorry triangle Q R S congruent to triangle Q P S. देखिए बोला जा रहा है क्वेश्चन में कि फिगर 9.30 में, ठीक है, क्यू एक्स जो है, ये जो लाइन क्यू एक्स आप देख पा रहे हैं, ये बाइसेक्ट कर रहा है। किसे बाइसेक्ट करता है? तो एंगल ए को भी बाइसेक्ट करता है, अच्छा सॉरी मैं गलत बोल रहा हूँ, क्यू एक्स जो है ये बाइसेक्ट करता है एंगल पी क्यू आर को भी बाइसेक्ट करता है, उसके साथ साथ एंगल पी एस आर को भी बाइसेक्ट करता है। अब बाइसेक्ट का मतलब क्या होता है? बाइसेक्ट जब कोई भी साइड किसी को करता है ना, तो हम लोग उसे ये बोल सकते हैं कि वो उसे दो इक्वल भाग में बांट देता है। ठीक है, तो हम लोग यहाँ बोल सकते हैं angle P Q R is equal to angle R Q S, ठीक है, उसी प्रकार से angle P S Q is equal to angle R S Q, ठीक है, हम लोग इस चीज़ को आराम से बोल सकते हैं। तो हम लोगों को क्या बोला गया आगे क्वेश्चन में कि हम लोगों को थ्री फैक्ट्स बताने हैं ताकि हम लोग ये इंश्योर कर सके कि triangle Q R S congruent है ट्रायंगल क्यू पी एस के। ओके, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। उसके बाद क्या है कि आगे भी क्वेश्चन है कि रीजन फॉर ईच स्टेटमेंट, जो भी स्टेटमेंट आप जो भी थ्री फैक्ट्स लिखेंगे उसके लिए आप लोगों को स्टेटमेंट भी लिखना जरूरी है, रीजन भी देना जरूरी है कि गिवन है या फिर कॉमन है, फिर हम लोग क्यों इक्वल या फिर आ, ऐसा कर सकते हैं कि ये कॉन्ग्रुएंट है। ठीक है, तो चलिए हम लोग इस क्वेश्चन को आप कॉपी में देखते हैं। स्टूडेंट्स बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, बस समझने वाला क्वेश्चन है। स्टूडेंट्स देखिए ये हमारे पास है थर्ड क्वेश्चन का फिगर। ओके, तो चलिए हम लोग इस क्वेश्चन को अब सॉल्व करते हैं। देखिए हम लोगों को यहाँ पर क्या दिया है कि क्यू एक्स बाइसेक्ट कर रहा है। पहले मैं एक चीज़ लिख रहा हूँ, देखिए क्यू एक्स, ठीक है, क्यू एक्स बाइसेक्ट्स, किसे बाइसेक्ट करता है क्यू एक्स? तो Q X bisects angle P Q R and angle, एक और एंगल को बाइसेक्ट कर रहा है, उसका नाम है P S R. Angle Q X sorry side Q X bisect कर रहा है एंगल पी क्यू आर और एंगल पी एस आर को। ठीक है, अब हम लोग यहाँ पर लिखेंगे इन ट्रायंगल, दो ट्रायंगल है तो in triangle P Q S and triangle S Q R, triangle S Q R में और ट्रायंगल पी क्यू एस में। अब देखिए हम लोग यहाँ पर क्या क्या लिख सकते हैं, हम लोग को किससे प्रूफ करना है, तो हम लोग को प्रूफ करना है एंगल साइड एंगल से, एक एंगल फिर एक साइड फिर एक एंगल। देखिए हम लोग को क्या दिया गया है यहाँ पे, क्यू एक्स बाइसेक्ट करता है एंगल पी क्यू आर को और एंगल पी एस आर को। बाइसेक्ट करने का मतलब होता है कि वो दो इक्वल भाग में बांट दे रहा है। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे angle P Q S equal to angle S Q R, angle P Q S angle S Q R के इक्वल है। क्यों? क्योंकि Q X, Q X bisect, bisect कर रहा है। क्यू एस किसको बाइसेक्ट कर रहा है? एंगल पी क्यू आर को ही बाइसेक्ट करता है और उसके साथ साथ एक और को बाइसेक्ट करता है एंगल पी एस आर को। तो ये हमें पहले मिल गया एक एंगल। अब हम लोग एक साइड देखेंगे तो क्यू एस साइड जो आप देख रहे हैं ना, ये Q S is equal to Q S होगा। ठीक है, क्यों होगा? क्योंकि ये कॉमन साइड है, दोनों ट्रायंगल्स में ये साइड है क्यू एस, ये कॉमन है। अब हम लोग को फिर एक साइड भी मिल गया, एक एंगल, एक साइड, एक और साइड हम लोग ढूंढेंगे, तो सॉरी एक और एंगल हम लोग ढूंढेंगे। ठीक है, तो angle sorry side Q S जो ये और एक एंगल को बाइसेक्ट करता है पी एस आर को। किसमें बाइसेक्ट करता है? पी एस क्यू और क्यू एस आर में। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे angle P S Q, P S Q is equal to angle P sorry Q S R. ठीक है, इसे बाइसेक्ट करता है। रीजन क्या देंगे? क्यू एक्स, ओ एस नहीं Q S, Q X bisect किसे बाइसेक्ट करता है? तो क्यू एक्स यहाँ पर ही बाइसेक्ट कर रहा है एंगल पी एस आर को। ठीक है, तो दोनों इक्वल हो जाएंगे। तो फिर हमें क्या मिल गया? एक एंगल मिल गया। तो देयरफॉर लिख सकते हैं triangle P Q S, P Q S congruent to triangle S Q R, triangle P Q S triangle S Q R के कॉन्ग्रुएंट है। कैसे कॉन्ग्रुएंट है? तो ए एस ए से कॉन्ग्रुएंट है। तो हमें स्टूडेंट्स यहाँ पर थ्री फैक्ट्स मिल गए, यही सब थे थ्री फैक्ट्स। अब हम लोग अगला देखते हैं question number four. In figure 9.38 P S bisect angle P. बोला जा रहा है कि फिगर 9.38 में, 31 में, इस वाले फिगर में पी एस एंगल पी को बाइसेक्ट कर रहा है। एंगल पी जो है उसे बाइसेक्ट कर रहा है पी एस, उसके बाद पी एस जो है ये परपेंडिकुलर है एस आर के, P S perpendicular S R, sorry Q R, ठीक है, P S perpendicular to Q R. अब हम लोगों को यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या, find three pairs of matching parts to check whether P S Q congruent to P S R और नॉट. हम लोगों को तीन पेयर्स निकालने हैं मैचिंग पार्ट्स के, जो कि हम लोगों को ये बताएंगे कि पी एस क्यू कॉन्ग्रुएंट है कि नहीं पी एस आर के। ओके, तो चलिए हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। स्टूडेंट्स देखिए, ये हमारे पास है फिगर। ओके, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर वन नंबर को सॉल्व नहीं करने लगेंगे। सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन में क्या दिया गया है, P S bisect angle P. ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे पी एस बाइसेक्ट्स, किसे बाइसेक्ट्स करता है, तो एंगल पी को बाइसेक्ट करता है। ठीक है, उसके बाद एक और चीज़ क्या है, P S perpendicular to Q R. P S जो है ये परपेंडिकुलर भी है क्यू आर के। ओके, तो चलिए हम लोग इस क्वेश्चन को अब आगे देखते हैं। क्या करना है, हम लोगों को थ्री पेयर्स ढूंढने हैं। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे इन ट्रायंगल, किस किस ट्रायंगल में, तो P S Q, triangle P S Q में और ट्रायंगल, अच्छा देखते हैं क्या क्या नाम दिया गया है, पी एस क्यू और पी एस आर। ठीक है, पी एस आर, इन दोनों ट्रायंगल्स में हम लोगों को देखना है कि दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट होंगे कि नहीं होंगे। तीन मैचिंग पार्ट्स हम लोगों को ढूंढने हैं।
तो यहाँ पर हम लोग क्या देख रहे हैं कि पी एस बाइसेक्ट कर रहा है एंगल पी को, तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं Q P S is equal to angle Q P S is equal to angle S P R is equal to angle S P R. कैसे होगा ये? क्योंकि पी एस बाइसेक्ट करता है एंगल पी को, P S bisects angle P. Okay, उसके बाद हमारे पास अगला हम लोग देखते हैं, एक एंगल मिला, क्या मिला? एक एंगल मिला। एक साइड ढूंढेंगे फिर एक एंगल ढूंढेंगे। तो एक साइड क्या है ये पी एस, दोनों में कॉमन है, तो P S is equal to P S क्यों लिखेंगे? कॉमन होगा ये, ठीक है, ये कॉमन साइड है दोनों में। अब उसके बाद एक और चीज़ हम लोग देखेंगे जो कि है एक एंगल, ठीक है। तो P S perpendicular to Q R, P S perpendicular to Q R, तो क्यू आर है ये और इसके परपेंडिकुलर में है, तो हम लोग यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, angle P S Q equal to angle P S R. क्यों होगा? क्योंकि बोथ 90। या फिर हम लोग यहाँ पर एक और चीज़ लिख सकते हैं कि, अ, P S perpendicular to Q R, दोनों चीज़ लिख सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर लिखा है बोथ 90, ठीक है, आप वो भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग को थ्री पी एस मिल गया। Therefore triangle P Q S con P S Q, sorry triangle P S Q congruent to triangle, ओहो, congruent to triangle P S R किस प्रकार से? तो एंगल साइड एंगल से। तो यही सब थे स्टूडेंट्स थ्री मैचिंग पार्ट्स। आगे क्या है, is P S Q congruent to P S R, तो यहाँ पर लिख दीजिए yes P S Q congruent to P S R, ठीक है, यस लिख दीजिए, आगे कुछ भी नहीं लिखना है। It is true to say that Q S, Q S is equal to S R, why? क्या ये सही होगा कि क्यू एस एस आर की इक्वल है? क्या ये कहना सही होगा कि क्यू एस एस आर की इक्वल है? यस, कहना सही होगा, क्योंकि क्यों होगा? बाय सीपीसीटी। सभी को पता है सीपीसीटी क्या होता है, corresponding parts of congruent triangle. Full नहीं लिख करके इसे हम लोग शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं। अब देखिए, जब बता देता हूँ सीपीसीटी, जब दो ट्रायंगल्स आपस में कॉन्ग्रुएंट हो जाते हैं तो उसके जो करस्पॉन्डिंग पार्ट्स होते हैं दोनों ट्रायंगल्स के, वो भी आपस में इक्वल हो जाते हैं। मतलब कि क्यू एस जो है ये एस आर की इक्वल हो जाएगा, पी क्यू पी आर की इक्वल हो जाएगा ऐसे, ठीक है, या फिर एंगल क्यू एंगल आर की इक्वल हो जाएगा, ऐसा हम लोग बोल सकते हैं। अब हम लोग अगला देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन देखते हैं इस वर्कशीट का, जो कि है, उम, फिफ्थ क्वेश्चन। इन फिगर 9.32 एक A O is equal to B O and angle one is angle A is equal to angle B. बोला जा रहा है 9.32 में ए ओ, ये जो साइड ए ओ है ये बी ओ के इक्वल है, एंगल ए जो है, ये साइड जो आप एंगल ए देख रहे हैं ये एंगल बी के इक्वल है, यहाँ पे angle A is equal to angle B. Okay, दो चीज मिला। हम लोगों को क्या बोलना है, is A O C equal to B O D Y. क्या A O C B O D के इक्वल होगा? ए ओ सी, ध्यान दीजिए, A O C B O C के बी ओ डी के इक्वल होगा। पहला क्वेश्चन क्यों होगा? दूसरा क्वेश्चन, इस is A O C triangle A O C B O D के कॉन्ग्रुएंट होगा ए एस ए कॉन्ग्रुएंस कंडीशन से। Third, is A C O, A C O B D O के इक्वल होगा, वाई, क्यों? ठीक है, इन तीनों सवालों का हम लोगों को जवाब देना है। तो चलिए हम लोग इसे कॉपी में देखते हैं।
स्टूडेंट्स देखिए ये हमारे पास है फिगर। पहला क्वेश्चन क्या है, इस क्वेश्चन के अंदर पहला क्वेश्चन क्या है, A O C B O D को इक्वल होगा, क्यों इक्वल होगा? यस इक्वल होगा, पहले, पहले तो लिख दीजिए इक्वल होगा। अब रीजन भी देना है क्यों इक्वल होगा। तो देखिए मैंने आपको ट्रायंगल एंड इट्स प्रॉपर्टीज की वीडियो में बताया था कि जब ऐसे बनते हैं तो दो एंगल्स इक्वल होते हैं। रीजन भी बताया था क्यों इक्वल होते हैं। Yes by V O A, full form आप लोग लिखिए, मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, वर्टिकली, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, ठीक है, vertically opposite angles. Second question, second question क्या है, is A O C congruent to B O D by A S A. Yes, इसका भी आंसर यस ही आएगा। क्यों, मैं लिख नहीं रहा हूँ, बता रहा हूँ सिर्फ आप लोगों को, लिख लीजिए आप लोग यदि लिखना चाहते हैं तो। देखिए क्या है, एंगल ए एंगल, अच्छा यहाँ पे नाम छूट गया शायद, हाँ बी, बी स्टूडेंट्स यहाँ नाम छूट गया, बी लिख लीजिए आप लोग, ठीक है। एंगल ए एंगल बी के इक्वल है, क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है। ए ओ बी ओ के इक्वल होगा। उसके बाद एक एंगल हमें और मिल गया, क्या है, angle O angle, sorry angle A O C angle D O B के इक्वल है, या फिर बी ओ डी के इक्वल है, ठीक है। क्यों इक्वल है, वर्टिकली अपोजिट एंगल से। अब एक थर्ड हम लोगों को लिखना है, यस, यस के आगे क्या लिखेंगे, A O C congruent to triangle A O C congruent to triangle B O D, A O C congruent है ट्रायंगल बी ओ डी के। अब एक अगला हम लोग देखते हैं क्या है question, is A C O equal to B D O, A C O B D O के इक्वल होगा या नहीं होगा? होगा। क्यों होगा, क्यों होगा? इसलिए होगा क्योंकि सी पी सी टी से होगा, ठीक है, वो सी पी सी टी से इक्वल हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर लिख देंगे क्योंकि कॉन्ग्रुएंट हम लोग प्रूव कर चुके हैं, तो यस बाय C P C T, C P C T से दोनों एंगल्स आपस में इक्वल हो जाएंगे। तो स्टूडेंट्स देखिए इसी के साथ हमारा जो वर्कशीट, अ, फाइव था, वर्कशीट थ्री था, ये पूरा सॉल्व हो गया। मैंने आपको एक ही डे में पूरे पांचों क्वेश्चंस को अच्छे से सॉल्व करा दिया। एक एक क्वेश्चन मैंने आपको डिटेल में समझाया है, कॉन्ग्रुएंट होगा कि नहीं होगा, ठीक है, सी पी सी टी से होगा कि कौन सा ए एस ए से नहीं होगा तो ए एस ए होगा, मैंने सारा चीज़ आपको बता दिया। ओके, अब मेरे हिसाब से आपके मन में कोई डाउट नहीं होना चाहिए। यदि फिर भी आपके मन में कोई डाउट रह गया इन पांचों क्वेश्चंस को लेकर के, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। ओके, मैं आपकी रिप्लाई देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। और स्टूडेंट्स यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो लोगों को लाइक कर दीजिए, और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके और पे प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे एजुकेशनल वीडियोस लाता रहता हूँ। और स्टूडेंट्स आप लोग मेरे चैनल पे अदर सब्जेक्ट के वीडियोस को नहीं देखते हैं तो मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि इस चैनल पे आप लोगों को अदर सब्जेक्ट के वीडियोस भी मिल जाएंगे, जैसे कि science, S S T, Hindi, English, तो आप लोग उन वीडियोस को भी ज़रूर से ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हर एक सब्जेक्ट का सेपरेट प्लेलिस्ट बना हुआ है, जैसे कि साइंस, हिस्ट्री, हिंदी, इंग्लिश। और मैथ के आगे के चैप्टर्स का भी वीडियोस मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगा, construction of triangle and perimeter and area का और डाटा हैंडलिंग का। ओके, तो आप लोग आगे के चैप्टर के वीडियोस को भी जरूर से जरूर देख लीजिएगा, नीचे प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है। ओके, वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ, अपने क्लासमेट्स के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और उन्हें भी इस चैनल को सब्सक्राइब करने बोलिए। और यदि अभी तक आपने सेकेंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर दिया गया है। चैनल नेम है कलेक्शन ऑफ स्टडी, तो उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर भी ऐसे एजुकेशनल वीडियोज़ मिलते रहते हैं आपको। Thanks for watching.